इस वीडियो में हम जो पॉइंट्स कवर करने वाले हैं पीडी के October 2023 के संस्करण, जिसमें international current affairs, national current affair, sports current affair, awards current affair, global indexes, space current affair, appointments का करंट अफेयर्स और book and authors, days and themes, योजनाएं, famous personality, science, technology, apps and portals को हम कवर करने वाले हैं। ये हमारा वीडियो रहने वाला है एक अगस्त 2023 से सात सितंबर 2023 तक का करंट अफेयर कवर करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। आप भी अपना आंसर साथ साथ में वीडियो के गेस कर सकते हैं चल के। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, पाँच अगस्त को हाल ही में जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटाए जाने के कितने वर्ष पूर्ण हुए हैं? पाँच अगस्त को article 370 from Jammu Kashmir. Right answer option D, four years, चार साल हो चुके हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। केंद्र सरकार ने चार साल पहले यानी कि पाँच अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर का खास दर्जा देने वाले अनुच्छेद 370 को निरस्त कर दिया था। केंद्र सरकार के इस ऐतिहासिक फैसले से बीते चार वर्षों में जम्मू कश्मीर में काफ़ी बड़े बदलाव आए हैं। जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 को निरस्त किए जाने के चार साल पूर्ण हो चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत का तीसरा जेवलिन थ्रो दिवस कब मनाया गया? जेवलिन थ्रो दिवस ये मनाया गया है राष्ट्रीय जेवलिन दिवस सात अगस्त 2023 को मनाया गया है, जो कि तीसरा जेवलिन दिवस था। सात अगस्त को भारतीय एथलेटिक्स के इतिहास में एक अद्भुत अध्याय दर्ज किया गया था। इसके अंदर भारत के जो भारतीय एथलेटिक्स फेडरेशन है, इसके द्वारा राष्ट्रीय जेवलिन दिवस के रूप में मनाया जाता है। अब सात अगस्त को राष्ट्रीय जेवलिन दिवस की उत्पत्ति नीरज चोपड़ा के द्वारा 2021 में टोक्यो ओलंपिक्स में अपने गोल्ड मेडल जो लिया था उन्होंने सत्तासी पॉइंट पाँच आठ मीटर का भाला फेंकने के बाद, इस वजह वजह से उन्हें यह राष्ट्रीय जेवलिन दिवस के रूप में मनाया जाता है सात तारीख को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र सरकार ने अपना पहला उद्योग रत्न अवार्ड किसे देने की घोषणा की है? महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। आंसर राइट है ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा डी, रतन टाटा। महाराष्ट्र सरकार के उद्योग मंत्री उदय सामंत ने दिग्गज उद्योगपति और टाटा सन्स के मानद चेयरमैन रतन टाटा को पहला उद्योग रत्न अवार्ड देने की घोषणा की है। नेक्स्ट, हाल ही में आयोजित पांचवें कॉफी सम्मेलन का मेजबान देश कौन सा है? फिफ्थ कॉफी समिट के मेजबान देश कौन सा है? तो आंसर राइट इसका है ऑप्शन डी, इंडिया। पच्चीस से लेकर अट्ठाईस सितंबर 2023 तक भारत की मेजबानी में पहली बार बेंगलुरु कर्नाटक में पांचवें विश्व कॉफी सम्मेलन का आयोजन किया गया था। इस विश्व कॉफी सम्मेलन में टेनिस खिलाड़ी रोहन बोपन्ना को अपना ब्रांड एम्बेसडर भी नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट, हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा बुनियादी साक्षरता को बढ़ावा देने हेतु कौन सा मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है? बुनियादी साक्षरता यानी कि बेसिक लिटरेसी। आंसर राइट है इसके लिए उल्लास ऐप को लॉन्च किया गया है। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। तीस जुलाई 2023 को शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत दिल्ली के प्रगति मैदान में आयोजित हुए एक समारोह में उल्लास ऐप, जिसका पूरा नाम हो जाता है understanding life long learning for all in society, launch किया है।
नेक्स्ट, हाल ही में राज्य के जडेरी, नमकट्टी और चेदी बुट्टा नामक एक साड़ी को जीआई टैग दिया गया है। इसका संबंध किस राज्य से है? इसका संबंध है ऑप्शन बी, तमिलनाडु राज्य से है। तमिलनाडु के तीन प्रसिद्ध उत्पादों जिसके अंदर जदेरी नमकट्टी, कन्याकुमारी मैटी केला और चेदी बुट्टा साड़ी को चेन्नई के भौगोलिक संकेत दिया गया है। इसके साथ ही तमिलनाडु अब अट्ठावन जीआई टैग्स के साथ जीआई चार्ट में पहले स्थान पर है। नेक्स्ट, केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने resource efficiency circular economy industries coalition का शुभारंभ कहाँ से किया है? इसका नाम शॉर्ट में है R E C E I C. Answer right है ऑप्शन डी, चेन्नई। भारत के जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के साथ केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने चेन्नई में चौथे पर्यावरण और जलवायु स्थिरता कार्य समूह और पर्यावरण जलवायु मंत्रियों की बैठक में resource efficiency circular economy industry coalition की शुरुआत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद के निदेशक के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? इसका पूरा English में बोलते हैं इसे director of national assessment and accreditation council. Right answer है ऑप्शन बी, जी कन्नार कन्नाबिरन। अट्ठाईस जुलाई 2023 को राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद ने प्रोफेसर गणेशन कन्नाबिरन को नए निदेशक के रूप में नियुक्त किया है। गणेशन कन्नाबिरन। नेक्स्ट, हाल ही में राजस्थान के कौन से उत्पादों को जीआई टैग दिया गया है? राजस्थान के कौन से उत्पादों को जीआई टैग दिया गया है? इसमें राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी उत्पादों को दिया गया है। क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट में देख लेते हैं। राजस्थान के चार उत्पादों को हाल ही में जीआई टैग दिया गया है, जिसमें उदयपुर के कोफ्तागारी धातु शिल्प, बीकानेर के कशीदाकारी शिल्प, जोधपुर के बंधेज शिल्प और बीकानेर के उस्ता कला शिल्प को दिया गया है यहाँ पर जीआई टैग। नेक्स्ट, हाल ही में जी ट्वेंटी महिला सशक्तिकरण मंत्री स्तरीय बैठक का आयोजन कहाँ पर किया गया था? G twenty women empowerment ministerial meeting, इसका आयोजन कहाँ किया गया था? राइट आंसर है ऑप्शन ए, गांधीनगर गुजरात में किया गया था जी ट्वेंटी महिला सशक्तिकरण मंत्री स्तरीय बैठक का आयोजन। एक से लेकर दो अगस्त 2023 को महिला सशक्तिकरण पर जी ट्वेंटी मंत्री स्तरीय सम्मेलन गांधीनगर गुजरात में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में प्रकाशित पुस्तक कारगिल एक यात्री की जुबानी, इस पुस्तक के लेखक कौन है? राइट आंसर है यहाँ पर इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी, ऋषिराज। रक्षा मंत्रालय के राज्य मंत्री अजय भट्ट ने कॉन्स्टिट्यूशन क्लब ऑफ इंडिया नई दिल्ली में ऋषिराज के द्वारा लिखित नई पुस्तक कारगिल एक यात्री की जुबानी नामक पुस्तक का विमोचन किया है। लेखक हैं ऋषिराज और इसका विमोचन किया था अजय भट्ट, जो कि रक्षा मंत्रालय के राज्य मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जल पर्यटन और साहसिक खेल नीति 2023 किस की मंजूरी किस राज्य ने दी है? Water tourism and adventure sports policy, इसको लॉन्च किया है हाल ही में उत्तर प्रदेश राज्य के द्वारा।
एक अगस्त 2023 को उत्तर प्रदेश कैबिनेट ने राज्य को जल पर्यटन और साहसिक खेल गंतव्य बनाने के लिए जल पर्यटन और साहसिक खेल नीति को मंजूरी दी है। यह नीति सरकार के द्वारा अधिसूचित तिथि से 10 वर्षों तक वैध रहेगी। Next question, world wide web day कब मनाया गया है हाल ही में? वर्ल्ड वाइड वेब डे ये मनाया गया है एक अगस्त 2023 को। वर्ल्ड वाइड वेब डे प्रत्येक वर्ष एक अगस्त को मनाया जाता है। एक अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे को टिम बर्नर्स ली ने न्यूज़ ग्रुप पर वर्ल्ड वाइड वेब के लिए एक प्रस्ताव पोस्ट किया था, वर्ल्ड वाइड वेब। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष ने किस राज्य में जस्ट आस्क चैटबॉट लॉन्च किया है? जस्ट आस्क चैटबॉट इसको लॉन्च किया है यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड के द्वारा। कहाँ से इसको लॉन्च किया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश सरकार और संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष ने किशोरों और युवा वयस्कों के बीच सामाजिक मुद्दों और यौन व प्रजनन स्वास्थ्य और अधिकारों पर सटीक और सुलभ जानकारी उपलब्ध करवाने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सक्षम एक चैटबॉट को लॉन्च किया है। नेक्स्ट, वर्ष 2023 की फॉर्च्यून ग्लोबल 500 की सूची में शीर्ष स्थान किस कंपनी को मिला है? फॉर्च्यून ग्लोबल 500 सूची में इसका आंसर जो राइट है वो ऑप्शन ए है, वॉलमार्ट कंपनी को यहाँ पर पहला स्थान मिला है। फॉर्च्यून ग्लोबल 500 सूची के संबंधित वित्तीय वर्ष के लिए कुल राजस्व के आधार पर कंपनियों को रैंक करती है। वॉलमार्ट लगातार 10 वर्षों से नंबर एक पर बना हुआ है, जबकि सऊदी अरब की आरामको कंपनी दूसरे स्थान पर है। नेक्स्ट, विश्व की सबसे बड़ी 16 मेगावाट क्षमता वाली विशाल पवन टरबाइन कहाँ स्थापित की गई है? 16 megawatt capacity wind turbine, world largest huge wind turbine, इसका कहाँ पर स्थापित की गई है? आंसर राइट ऑप्शन सी, चीन। चीन चीन की पवन टरबाइन निर्माता कंपनी है मिंगयांग स्मार्ट एनर्जी ने घोषणा की कि उसने विश्व की सबसे बड़ी अपतटीय पवन टरबाइन माई एस ई सिक्सटीन टू सिक्स जीरो को चालू कर दिया है। यह दक्षिण चीन सागर में तंगयांग किंग झोउ फोर अपतटीय पवन फार्म में स्थित है। तो चीन के द्वारा बनाई गई है अब तक की सबसे बड़ी पवन टरबाइन। नेक्स्ट, वर्ष 2023 का अर्थ सूट ओवरशूट डे कब मनाया गया है? 2023 का अर्थ ओवरशूट डे ये मनाया गया है 2 अगस्त को। 2 अगस्त 2023 को मनाया गया था अर्थ ओवरशूट डे। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं इसके बारे में। 2 अगस्त 2023 को अर्थ ओवरशूट डे मनाया गया। अर्थ ओवरशूट डे उस तारीख को चिन्हित करता है जब किसी वर्ष में दिए गए पारिस्थितिकी संसाधनों और सेवाओं को मानव की मांग उस वर्ष में पृथ्वी द्वारा उपयोग कर ली गई थी। यानी कि जो पूरे साल की जो मांग थी उनकी प्राकृतिक संसाधनों, पारिस्थितिकी संसाधनों और सेवाओं की, वह मानव के द्वारा 2 अगस्त 2023 तक ही पूरी कर ली गई, जबकि पूरे साल के लिए था ये। तो भारत पूरे विश्व ने 2 अगस्त 2023 को ही इन सभी संसाधनों का उपयोग कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा ऐतिहासिक कर्णकोट टीला, यह कहाँ पर स्थित है? कर्णकोट टीला यह स्थित है हरियाणा में। हरियाणा के फतेहाबाद जिले के भूना के भट्टू गांव के ऐतिहासिक कर्णकोट टीले से महाभारत काल की मिट्टी के बर्तन की सामग्री मिली है। उस काल में इस सामग्री से मिट्टी के बर्तन और कप बनाए जाते थे। तो ये कहाँ पर मिली है? हरियाणा के फतेहाबाद जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएसए और जापान के द्वारा किस देश के साथ पहली बार स्टैंड अलोन त्रिपक्षीय शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया है? स्टैंड अलोन ट्राइलेटरल समिट किस देश के साथ मिलकर की है? आंसर राइट है ऑप्शन सी, दक्षिण कोरिया। 18 अगस्त 2023 को संयुक्त राज्य अमेरिका और ने घोषणा की है कि जापान और दक्षिण कोरिया के साथ उनका पहला स्टैंड अलोन त्रिपक्षीय शिखर सम्मेलन मैरीलैंड के कैंप डेविड प्रेसिडेंशियल रिट्रीट में इसका आयोजन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में तेरहवां महारत्न दर्जा प्राप्त करने वाला केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र का उद्यम कौन सा है? थर्टींथ महारत्न दर्जा जिसको मिला है, जिसको हम कह सकते हैं। आंसर राइट है option B, Oil India Limited को दिया गया है। भारत के वित्त मंत्रालय ने तेल क्षेत्र की दो प्रमुख कंपनियों ऑयल इंडिया लिमिटेड और ओएनजीसी विदेश को, ऑयल इंडिया लिमिटेड को दिया गया महारत्न का दर्जा और ओएनजीसी विदेश को दिया गया है नवरत्न का दर्जा। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण के तहत ऑयल इंडिया भारत की दूसरी सबसे बड़ी राष्ट्रीय तेल और गैस कंपनी है। नेक्स्ट, हाल ही में पहली बार फिडे एफ I D E ranking में टॉप टेन में शामिल होने वाला भारतीय शतरंज खिलाड़ी कौन है? Answer right option C, D Gukesh. सत्रह वर्षीय शतरंज खिलाड़ी डी गुकेश, जिनका पूरा नाम है डोमाराजू गुकेश, ने ग्रैंड मास्टर विश्वनाथन आनंद को पछाड़कर लाइव विश्व रैंकिंग में नौवां स्थान हासिल किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने बाल देखभाल संस्थानों के निरीक्षण के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? आंसर राइट है, इस पोर्टल का नाम है ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, M A S I portal, मासी पोर्टल, जिसका पूरा नाम हो जाता है monitoring app for seamless inspection portal, इसका पूरा नाम है। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने भारत में बाल देखभाल संसाधनों और उनके निरीक्षण तंत्र की वास्तविक समय निगरानी के लिए एक पोर्टल लॉन्च किया है, M A S I portal launch किया है। यह मॉनिटरिंग पोर्टल से जुड़ा हुआ है जहां स्वचालित रिपोर्ट तैयार होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत में पहली बार लुप्त प्राय हिमालयी गिद्ध को सफल प्रजनन कहां पर किया गया? हिमालयन वल्चर जिसे कहते हैं, और इनका सक्सेसफुली ब्रेड कहां पर किया गया है? ब्रीड। आंसर राइट इसका है ऑप्शन राइट हो जाएगा ए, असम। असम राज्य चिड़ियाघर ने हाल ही में भारत में पहली बार कैद में हिमालयी गिद्ध के प्रजनन को रिकॉर्ड किया है। हिमालयी गिद्धियों को, गिद्धों को सफल प्रजनन करने वाला भारत का फ्रांस के बाद विश्व का दूसरा देश बना है भारत। सबसे पहले फ्रांस ने किया था वहाँ पर सफल प्रजनन, उसके बाद भारत के असम में किया गया है हिमालयी गिद्ध, हिम, हिमालयन वल्चर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूक्रेन शांति वार्ता का आयोजन कहां पर किया गया था? यूक्रेन पीस टॉक, इसका आयोजन कहां पर किया गया था? आंसर राइट है ऑप्शन ए, जेद्दाह। 5 से लेकर 6 अगस्त 2023 को सऊदी अरब के जेद्दाह में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों और अन्य अधिकारियों के शिखर सम्मेलन में यूक्रेन शांति वार्ता का आयोजन किया गया। भारत को सऊदी अरब के द्वारा इस यूक्रेन शांति वार्ता में आमंत्रित किया गया था। नेक्स्ट, हाल ही में संविधान को पढ़ो और जियो अभियान कहां प्रारंभ किया गया है? संविधान को पढ़ो और जियो, इस अभियान को शुरू किया गया है राजस्थान सरकार के द्वारा। 2 अगस्त 2023 को राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र ने राजस्थान में संस्कृति युवा संस्था के संविधान पढ़ो और जियो अभियान की शुरुआत की है। नेक्स्ट, हाल ही में अरास डोरा गैस फील्ड को लेकर किन देशों में विवाद हुआ है? अरास डोरा गैस फील्ड, इसको लेकर किन दो देशों में विवाद हुआ है? आंसर राइट है option B, Saudi Arab, Kuwait, Iran, इन तीनों ही देशों के मध्य इस विवाद चल रहा है इस अरास डोरा गैस फील्ड को लेकर। सऊदी अरब और कुवैत ने हाल ही में विवादित अरास डोरा गैस क्षेत्र पर अपना एकमात्र स्वामित्व होने का दावा किया है। यह एक संसाधन संपन्न अपतटीय क्षेत्र है जिस पर ईरान भी दावा करता है। इस क्षेत्र को लेकर तीनों देश लंबे समय से विवाद में उलझे हुए हैं, सऊदी अरब, कुवैत और ईरान। नेक्स्ट, विश्व स्तनपान सप्ताह 2023 कब मनाया गया है? वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग वीक 2023 ये कब मनाया गया है? ये मनाया गया है 1 से लेकर 7 अगस्त 2023 तक मनाया गया है world breast feeding week. World alliance for breast feeding action विश्व में स्तनपान की सुरक्षा प्रचार के लिए एक संगठनों का वैश्विक नेटवर्क है। वार्षिक रूप से 1 से लेकर 7 अगस्त के बीच में विश्व स्तनपान सप्ताह का आयोजन किया जाता है, 1 से लेकर 7 अगस्त के बीच में। और 2023 की इसकी थीम रखी गई है let's make breast feeding and work work. Okay, let's make breast feeding and work work. Next question है, राष्ट्रीय हथकरघा दिवस 2023 कब मनाया गया है? नेशनल हैंडलूम्स डे 2023 ये कब मनाया गया है? ये मनाया गया है 7 अगस्त को, 7 अगस्त 2023। भारत सरकार ने हथकरघा उद्योग को बढ़ावा देने के लिए प्रतिवर्ष 7 अगस्त को वार्षिक राष्ट्रीय हथकरघा दिवस के रूप में चुना है। 2023 में यह नौवां राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया गया था। उसके अलावा आपको पता होना चाहिए कि 7 अगस्त के दिन जेवलिन थ्रो दिवस भी मनाया जाता है, जो 7 अगस्त को मनाया गया था। नेक्स्ट, हाल ही में जी ट्वेंटी देशों की कला प्रदर्शनी का शुभारंभ कहां पर हुआ है? Art exhibition of G twenty countries, इसका उद्घाटन कहां पर किया गया था? Answer right option A, Bihar, Patna. 7 अगस्त 2023 को बिहार में 2 महीने तक चलने वाली टुगेदर वी आर्ट विषय के साथ जी ट्वेंटी देशों की कला प्रदर्शनी का शुभारंभ बिहार संग्रहालय पटना में किया गया। टुगेदर वी आर्ट वसुधैव कुटुंबकम की थीम पर आधारित है, टुगेदर वी आर्ट। नेक्स्ट, 27वां मालाबार नौसैनिक अभ्यास का मेजबान देश कौन सा है? Twenty seventh Malabar naval exercise की जो होस्ट कंट्री कौन था इस बार 2023 के लिए?
Answer right option C Australia. 11 से लेकर 21 अगस्त 2023 तक भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान और अमेरिका ने मालाबार बहुपक्षीय नौसैन्य अभ्यास का सत्ताईसवां संस्करण सिडनी, ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया था, जबकि ऑस्ट्रेलिया ने इस वर्ष पहली बार मालाबार अभ्यास की मेजबानी की है 2023 के लिए। मालाबार नौसैन्य अभ्यास में चार देश शामिल हैं, जिसके अंदर भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान और अमेरिका चार देश इसमें शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आयोजित इकतीसवें वर्ल्ड यूनिवर्सिटीज गेम्स 2023 में भारत पदक तालिका में कौन से स्थान पर रहा है? वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम 2023 में भारत रहा है सातवें स्थान पर। 28 जुलाई से लेकर 8 अगस्त 2023 तक चीन के चेंगडू में इकतीसवें वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स, जिसे पहले यूनिवर्सिएड के नाम से जाना जाता था, पहले यूनिवर्सिएड के नाम से का आयोजन किया गया था और भारत ने इस चेंगदू में आयोजित इस वर्ल्ड यूनिवर्सिटीज गेम्स में 26 पदक जीतकर इस तालिका में सातवां स्थान हासिल किया है भारत ने। अगला क्वेश्चन है, भारत की अध्यक्षता में तीसरा जी ट्वेंटी भ्रष्टाचार विरोधी कार्य समूह की बैठक का आयोजन कहाँ किया गया था? आंसर राइट यहाँ पर है ऑप्शन बी कोलकाता। 9 से लेकर 11 अगस्त 2023 तक भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी भ्रष्टाचार विरोधी कार्य समूह की तीसरी और अंतिम बैठक का आयोजन कोलकाता में किया गया था। नेक्स्ट, भारत सरकार ने किस देश की मोटूफुआ कंक्रीट वाटर सिस्टर्न स्वच्छ जल परियोजना में वित्तीय सहायता प्रदान करने की घोषणा की है? किस देश की ये परियोजना है? Answer right option A Tuvalu. संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी मिशन के तहत भारत तुवालू में स्कूल में स्वच्छ पानी के भंडारण और आपूर्ति के लिए मोटूफोआ कंक्रीट वाटर सिस्टर्न स्वच्छ जल परियोजना में भारत संयुक्त राष्ट्र विकास साझेदारी निधि सात लाख अमेरिकी डॉलर की सहायता प्रदान करेगा। मोटूफोआ सेकेंडरी स्कूल तुवालू का एकमात्र पब्लिक स्कूल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत और सऊदी अरब की नौसेना के बीच हुए पासेक्स युद्ध अभ्यास में किस भारतीय जहाज ने भागीदारी की थी भारत की ओर से? भारत और सऊदी अरब की नौसेनाओं का यह युद्धाभ्यास है पासेक्स। इसमें भारत की ओर से आईएनएस चेन्नई ने हिस्सा लिया था। 5 अगस्त 2023 को लाल सागर में तैनात आईएनएस चेन्नई ने रॉयल सऊदी नौसेना उनका जो जहाज एचएमएस अल जुबैल के साथ पासेक्स अभ्यास किया। पासेक्स अभ्यास जेद्दा सऊदी अरब, सऊदी अरब के तट पर निष्पादित इस संयुक्त प्रयास में जटिल सामरिक युद्धाभ्यास, चतुर नाविक विकास और कठोर संचार अभ्यास इसमें शामिल किए गए थे। तो भारत और सऊदी अरब की नौसेना के अभ्यास है पासेक्स अभ्यास, जिसमें भारत की ओर से आईएनएस चेन्नई ने हिस्सा लिया था। नेक्स्ट, हाल ही में अमेजन वर्षा वनों की रक्षा के लिए अमेजन सहयोग संधि संगठन की स्थापना कहाँ की गई है? Amazon treaty, Amazon cooperation treaty organisation.
जिसे शॉर्ट में कहेंगे ए सी टी ओ। तो इसकी जो स्थापना की गई है वो राइट आंसर ऑप्शन ए है, ब्राज़ील। 8 अगस्त 2023 को 8 दक्षिण अमेरिकी देशों ने अमेजन की रक्षा के लिए ब्राज़ील के बेलेम में आयोजित एक शिखर सम्मेलन में एक गठबंधन अमेजन सहयोग संधि संगठन शुरू करने पर सहमत हुए हैं। विश्व के सबसे बड़े वर्षावन को वापसी के बिंदु तक पहुंचाने से रोकने का वादा किया है यहाँ पर। तो एक नया संगठन बनाया गया है, अमेजन सहयोग संधि संगठन। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के पहले मानव युक्त महासागर मिशन के लिए कौन सी पनडुब्बी का विकास किया गया है? India's first manned ocean mission. इसमें भारत की ओर से मत्स्य 6000 नाम है इसका, मत्स्य 6000 नामक इस पनडुब्बी बनाया गया है। केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्री किरण रिजिजू ने लोकसभा में बताया कि भारत ने एक वैज्ञानिक पनडुब्बी मत्स्य विकसित की है जो गहरे समुद्र में खनन के लिए 6000 मीटर की गहराई तक तीनों लोगों को बारह घंटे तक रखने के लिए ले जा जाए ले जाई जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना ने किस देश के साथ द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास जायद तलवार का आयोजन किया है? जायद तलवार किस देश के साथ किया है इस बायलैटरल नेवल एक्सरसाइज को? आंसर राइट है ऑप्शन डी, यूएई। 8 से लेकर 11 अगस्त 2023 तक भारत और यूएई संयुक्त अरब अमीरात नौसेना के बीच जायद तलवार द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास का आयोजन दुबई में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, जापान और दक्षिण कोरिया में भीषण तबाही मचाने वाले तूफान खानून का नामकरण किस देश ने किया है? Khanun typhoon. Answer right option B, Thailand. 9 अगस्त 2023 को पूर्वी चीन सागर में एक उष्णकटिबंधीय तूफान खानून ने जापान के दक्षिणी तट से दक्षिण कोरिया तट तक दस्तक दी। खानून नामकरण थाईलैंड के द्वारा किया गया, जिसका मतलब होता है कटहल। नेक्स्ट, किस राज्य के चिकरी वुडक्राफ्ट और मुश्कबुज्जी चावल को जीआई टैग दिया गया है? चिकरी वुडक्राफ्ट और मुश्कबुज्जी चावल, इन दोनों को टैग दिया गया है जीआई टैग। ये किस राज्य से संबंधित है? ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, जम्मू कश्मीर से संबंधित है। जम्मू कश्मीर के राजौरी जिले के चिकरी वुडक्राफ्ट और अनंतनाग जिले के बेशकीमती चावल मुश्कबुज्जी चावल की किस्म को भौगोलिक संकेतक जीआई टैग दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व शेर दिवस 2023 हम्म, मनाया गया है, वर्ल्ड लायन डे कब मनाया गया है? तो आंसर राइट है ऑप्शन डी, 10 अगस्त को मनाया गया है। प्रत्येक वर्ष 10 अगस्त को विश्व शेर दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड लायन डे, और 2013 में पहली बार इसको मनाया गया था वर्ल्ड लायन डे को। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में चंद्र मिशन लूना 25 को किस देश ने सफलतापूर्वक लॉन्च किया था? Luna 25। Answer right option C, रूस। रूस के द्वारा लॉन्च किया गया था लूना 25 को।
11 अगस्त 2023 को रूस ने सैंतालीस वर्षों में अपना पहला चंद्र मिशन लूना 25 अंतरिक्ष में सफलतापूर्वक भेजा था। लूना 25 ने सोयूज 21 बी रॉकेट से रूस के अमूर ओब्लास्ट में स्थित वोस्तोचन कॉस्मोड्रोम लॉन्च स्टेशन से प्रक्षेपित किया गया था, परंतु 20 अगस्त को चंद्रमा सतह पर लैंड करते हुए क्रैश हो गया था और उसके तीन दिन बाद ही भारत का विक्रम लैंडर 23 अगस्त को सफलतापूर्वक लैंड हुआ था चांद के दक्षिणी ध्रुव पर, जो कि पहला देश बना था चांद के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक लैंडिंग करने वाला, और चांद पर लैंड करने वाला वो भारत का विश्व का सॉरी चौथा देश बना था भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इसरो छोटे उपग्रहों को प्रक्षेपण के लिए नया स्पेस पोर्ट कहाँ बनाने जा रहा है? आंसर राइट है ऑप्शन डी कुलसेकरपट्टिनम। इसरो तमिलनाडु के कुलसेकरपट्टिनम में एक नए स्पोर्ट्स स्पेस पोर्ट की स्थापना करेगा। स्पेस पोर्ट का उपयोग भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के द्वारा विकसित छोटे उपग्रह एसएसएलवी प्रक्षेपण यान को लॉन्च करने के लिए किया जाएगा। एसएसएलवी यानी कि स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल और पीएसएलवी यानी कि polar satellite launch vehicle. Next question, एशियाई हॉकी चैंपियनशिप 2023 की विजेता टीम कौन सी है? एशियाई हॉकी चैंपियनशिप 2023 आंसर राइट है ऑप्शन ए भारत। 12 अगस्त 2023 को भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने चेन्नई के मेयर राधाकृष्णन स्टेडियम में एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 का फाइनल में मलेशिया को 4-3 से हराया। भारत एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी को चार बार जीत चुका है, जिसमें 2011, 2016, 2018, 2023 में जीतने वाला एकमात्र देश है। चार बार इस ट्रॉफी को जीतने वाला एकमात्र देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज एडीईएक्स और कृषि डेटा फर्म प्रबंधन फ्रेमवर्क एडीएमएफ का लॉन्च कहां पर किया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन डी हैदराबाद। तेलंगाना के सूचना प्रौद्योगिकी और उद्योग मंत्री के तारक रमा रामाराव ने हैदराबाद में भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज और कृषि डेटा प्रबंधन फ्रेमवर्क लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ और आयुष मंत्रालय के द्वारा पहली बार पारंपरिक चिकित्सा पर वैश्विक शिखर सम्मेलन का आयोजन कहां पर किया गया था? आंसर राइट है ऑप्शन बी गांधीनगर गुजरात। 17 से लेकर 18 अगस्त 2023 को विश्व विश्व स्वास्थ्य संगठन और आयुष मंत्रालय के द्वारा सह मेजबानी में पारंपरिक चिकित्सा पर अपनी तरह का पहला वैश्विक शिखर सम्मेलन गांधीनगर गुजरात में आयोजित किया गया था। इसकी थीम रखी गई थी Ayush for planetary health and wellbeing. Next, ISRO द्वारा लॉन्च किए गए आदित्य एल वन का संबंध किससे है? Aditya L one answer right है ऑप्शन बी सूर्य। इसरो के अनुसार आदित्य एल वन सूर्य का अध्ययन करने वाला पहली अंतरिक्ष आधारित भारतीय वेधशाला होगी। अंतरिक्ष यान को सूर्य पृथ्वी प्रणाली के लैग्रेंज बिंदु वन एल वन के चारों ओर एक प्रभामंडल कक्षा में रखा जाएगा। तो आदित्य एल वन का संबंध है सूर्य से।
नेक्स्ट, हाल ही में नवीनतम गणना के अनुसार सबसे अधिक हाथी जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? आंसर राइट है ऑप्शन सी, कर्नाटक। कर्नाटक के अपने जंगलों में 6,399 हाथियों को दर्ज किया गया है। यह देश की सबसे अधिक जंगली हाथियों की आबादी का घर बनने जा रहा है। कर्नाटक में वर्ष 2017 से हुई जनगणना के बाद हाथियों की आबादी में 50% संख्या बढ़ी है। तो कर्नाटक है नंबर एक पर। नेक्स्ट, भारतीय वायुसेना में शामिल हेरॉन मार्क टू का संबंध किससे है? हेरॉन मार्क टू, इसका संबंध है ड्रोन से। भारतीय वायुसेना ने अपने नवीनतम हेरॉन मार्क टू ड्रोन को शामिल किया है। Heron mark two Heron mark one का उन्नत संस्करण है जो 2003 में भारतीय वायुसेना के साथ सेवा में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ की नवीनतम रैंकिंग में भारतीय हॉकी टीम कौन से स्थान पर है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, तीसरे स्थान पर है भारतीय हॉकी टीम। एशिया चैंपियंस ट्रॉफी में खिताबी जीत के बाद भारतीय हॉकी टीम 2771.35 अंकों के साथ एफआईएच की नवीनतम रैंकिंग में तीसरे स्थान पर पहुंच गई है। नीदरलैंड्स पहले स्थान पर है और बेल्जियम दूसरे स्थान पर है। नेक्स्ट, हाल ही में प्रधानमंत्री के द्वारा पारंपरिक शिल्प कौशल को बढ़ावा देने के लिए कौन सी योजना प्रारंभ करने की घोषणा की गई है? उस योजना का नाम है, आंसर राइट है ऑप्शन सी, विश्वकर्मा योजना। सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर प्रधानमंत्री ने आने वाले दिनों में विश्वकर्मा योजना शुरू करने की घोषणा की है। यह योजना पारंपरिक शिल्प कौशल में कुशल व्यक्तियों को लाभ पहुंचाने के लिए बनाई गई है। मुख्य रूप से अन्य पिछड़ा वर्ग श्रेणी के लोगों को लाभ पहुंचाने वाली यह योजना 17 सितंबर विश्वकर्मा जयंती से शुरू हुई है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में लोकसभा में कौन से ब्रिटिश कालीन कानून में बदलाव के लिए विधेयक पेश किया गया है? ब्रिटिश कालीन कानून कौन से हैं वो? ऑप्शन डी राइट है, जिसके अंदर भारतीय दंड संहिता, दंड प्रक्रिया संहिता और साक्ष्य अधिनियम तीनों ही यह ब्रिटिश कालीन कानून है जिनको बदलाव के लिए विधेयक लाया गया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, केंद्रीय गृह मंत्री ने लोकसभा में तीन विधेयक पेश किए जिनका उद्देश्य ब्रिटिश शासन के दौरान भारत में लागू किए गए भारतीय दंड संहिता, दंड प्रक्रिया संहिता और भारतीय साक्ष्य अधिनियम को निरस्त कर उनमें बदलाव करना है। भारतीय दंड संहिता वर्ष 1833 के चार्टर अधिनियम के अंतर्गत 1834 में स्थापित कानून आयोग के अनुरूप वर्ष 1960 में तैयार किया गया था। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार का सबसे बड़ा, उत्तर प्रदेश सरकार भारत का सबसे बड़ा आईटी हब कहाँ स्थापित करेगी? आंसर राइट है ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार ने राजधानी लखनऊ में उत्तर प्रदेश का नया आईटी हब स्थापित करने की शुरुआत की है और यह आईटी हब भारत का सबसे बड़ा आईटी हब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना ने पहली बार किस देश में आयोजित बहुराष्ट्रीय अभ्यास सी कैट 2023 में हिस्सा लिया है? किस देश में आयोजित किया गया था यह? आंसर राइट है ऑप्शन ए, सिंगापुर।
चौदह अगस्त 2023 को अमेरिकी नौसेना और 20 इंडो पैसिफिक साझेदार देशों की समुद्री सेनाओं ने सिंगापुर में बाईसवें दक्षिण पूर्व एशिया सहयोग और प्रशिक्षण प्रारंभ किया है। इस वर्ष भारत पहली बार इसमें शामिल हुआ है। अगला क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी डिजिटल आर्थिक कार्य समूह और डिजिटल आर्थिक मंत्री स्तरीय बैठक का आयोजन कहां पर किया गया था? आंसर राइट है ऑप्शन ए, बेंगलुरु। बेंगलुरु कर्नाटक में इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा जी ट्वेंटी आर्थिक कार्य समूह की बैठक की औपचारिक शुरुआत की गई। पहली डिजिटल इकोनॉमिक वर्किंग ग्रुप की बैठक फरवरी तेईस में लखनऊ में संपन्न की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का पहला ह्यूमनाइड पायलट पीबोट किसने विकसित किया? किस देश के द्वारा इसको विकसित किया गया है? Humanoid pilot Pibot. Answer right option A, दक्षिण Korea. Korea advanced institute of science and technology दक्षिण कोरिया के इंजीनियरों और शोधकर्ताओं की एक टीम ने पीबोट नामक एक ह्यूमनाइड रोबोट विकसित किया है, जो कॉकपिट को संशोधित किए बिना विमान उड़ा सकता है। यह विश्व का पहला ह्यूमनाइड पायलट है, इसका नाम है पीबोट। नेक्स्ट, भारत का पहला ड्रोन परीक्षण केंद्र कहाँ स्थापित किया जा रहा है? भारत का पहला फर्स्ट ड्रोन टेस्टिंग सेंटर कहाँ पर बनाया जा रहा है? ये बनाया जा रहा है तमिलनाडु में। मानव रहित हवाई प्रणाली यानी कि ड्रोन के लिए भारत का पहला सामान्य परीक्षण केंद्र जो कि 45 करोड़ रुपए की लागत से तमिलनाडु में स्थापित किया जा रहा है। नेक्स्ट, हाल ही में लगातार दूसरी बार ICC player of the month का खिताब जीतने वाली पहली महिला क्रिकेटर कौन बनी है लगातार दो महीनों के लिए? आंसर राइट है ऑप्शन सी, एशली गार्डनर। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने जुलाई 2023 के लिए ऑस्ट्रेलिया की spin bowling allrounder Ashleigh Gardner और इंग्लैंड के गेंदबाज क्रिस वोक्स को ICC player of the month का अवार्ड दिया था। आईसीसी का मुख्यालय दुबई, संयुक्त अरब अमीरात है। नेक्स्ट, केंद्र सरकार ने दो करोड़ ग्रामीण महिलाओं को एक कौशल प्रशिक्षण के लिए कौन सी योजना प्रारंभ की है? Right answer option D, Lakhpati Didi योजना। स्वतंत्रता दिवस संबोधन के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ग्रामीण क्षेत्रों में दो करोड़ महिलाओं को लखपति दीदी योजना को विकसित करने हेतु अपने महत्वाकांक्षी दृष्टिकोण को रेखांकित किया था। नेक्स्ट, जी ट्वेंटी के स्वास्थ्य मंत्रियों की बैठक का आयोजन कहां पर किया गया था? G twenty health ministers summit, इसका आयोजन कहां पर किया गया था? आंसर राइट है ऑप्शन सी, गुजरात, गांधीनगर। सत्रह से लेकर 19 अगस्त 2023 को जी ट्वेंटी इंडिया प्रेसिडेंसी के तहत जी ट्वेंटी स्वास्थ्य मंत्रियों की बैठक गांधीनगर गुजरात में इसका आयोजन किया गया था। इस बैठक में 19 जी ट्वेंटी सदस्य देश, 10 आमंत्रित राज्य और 22 अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के प्रतिनिधि गांधीनगर में इस चौथी बैठक में उन्होंने हिस्सा लिया।
नेक्स्ट, October 2023 में भारत में होने वाले आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप का शुभंकर का क्या नाम है, जो हाल ही में लॉन्च किया गया है? उस मैस्कॉट का क्या नाम है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, क्रिक्टोवर्स। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने क्रिकेट विश्व कप 2023 के लिए पुरुष और महिला शुभंकर क्रिक्टोवर्स का अनावरण किया है। क्रिक्टोवर्स एक सुदूर क्रिकेट यूटोपिया से उत्पन्न नर और मादा शुभंकर है, क्रिक्टोवर्स। ओके, नेक्स्ट, नौवां राष्ट्रमंडल संसदीय संघ सम्मेलन, ninth Commonwealth parliamentary association conference का आयोजन कहां पर किया गया? आंसर राइट है ऑप्शन ए, उदयपुर। इक्कीस अगस्त 2023 को लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने राजस्थान के उदयपुर में राष्ट्रमंडल संसदीय संघ के नौवें भारत क्षेत्र सम्मेलन का उद्घाटन किया। इस दो दिवसीय सम्मेलन की थीम डिजिटल युग में लोकतंत्र और सुशासन को मजबूत करना है। नेक्स्ट, मुख्यमंत्री निःशुल्क अन्नपूर्णा भोजन पैकेट योजना किस राज्य ने लॉन्च की है? मुख्यमंत्री निःशुल्क अन्नपूर्णा भोजन पैकेट योजना, आंसर राइट है ऑप्शन बी, राजस्थान। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने स्वतंत्रता दिवस पर मुख्यमंत्री निःशुल्क अन्नपूर्णा भोजन पैकेट योजना शुरू की है। नेक्स्ट, भगवान बिरसा मुंडा जुड़ाव योजना कहाँ प्रारंभ हुई है? भगवान बिरसा मुंडा जुड़ाव योजना, आंसर राइट है ऑप्शन सी, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र राज्य के सत्रह जिलों के सभी आदिवासी बस्तियों को मुख्य रास्ते से जोड़ने के लिए भगवान बिरसा मुंडा जुड़ाव योजना को लागू किया गया है महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, तूफान हिलेरी ने किस देश को सर्वाधिक कुप्रभावित किया था? तूफान Hilary, answer right option A, USA. तूफान हिलेरी जो कि श्रेणी चार का एक मुख्य तूफान था जिसने पूर्वी प्रशांत महासागर में उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के पश्चिमी तट को भारी वर्षा से प्रभावित किया था। नेक्स्ट, जी ट्वेंटी व्यापार और निवेश कार्य समूह G twenty trade and investment programmes की बैठक का आयोजन कहां पर किया गया था? Answer right option C, Jaipur, Rajasthan. इक्कीस अगस्त 2023 को जी ट्वेंटी व्यापार और निवेश कार्य समूह की चौथी और अंतिम बैठक जयपुर राजस्थान में की गई थी। व्यापार और निवेश कार्य समूह की पहली तीन बैठकें क्रमशः मुंबई, बेंगलुरु और केवड़िया गुजरात में आयोजित की गई थी। चौथी बैठक जयपुर के राजस्थान के जयपुर में आयोजित की गई थी। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में दर्ज इंदिरा गांधी मेमोरियल गार्डन कहाँ स्थित है? आंसर राइट है ऑप्शन ए, जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर के जबरवान रेंज की तलहटी के बीच स्थित Indira Gandhi memorial tulip garden Asia के सबसे बड़े और अपनी तरह के सबसे शानदार पार्क के रूप में world book of records London में दर्ज हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भारतीय स्कॉर्पियन सबमरीन ने सबसे लंबे समय तक तैनाती का रिकॉर्ड बनाया है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, आईएनएस वागीर। भारतीय नौसेना की पनडुब्बी आईएनएस वागीर ने मील का पत्थर हासिल किया है, का इतिहास रचा है। यह अब तक किसी भी स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी की सबसे लंबे समय तक तैनाती का रिकॉर्ड रखती है। तेईस जून 2023 को इसकी तैनाती की गई थी। नेक्स्ट, हाल ही में चर्चा में रहा कावेरी जल विवाद का संबंध किन राज्यों से है? कावेरी जल विवाद, आंसर राइट है ऑप्शन डी, तमिलनाडु और कर्नाटक। कावेरी जल विवाद एक बार फिर से केंद्र के केंद्र में आ गया है, चर्चा के केंद्र में। तमिलनाडु और कर्नाटक द्वारा अपने जलाशय से 2400 क्यूबिक फीट प्रति सेकंड का प्रवाह सुनिश्चित करने में हस्तक्षेप के लिए भारत के सर्वोच्च न्यायालय से अपील की है। नेक्स्ट, वर्ष 2023 का विश्व जल सप्ताह कब मनाया गया है? World water week of year 2023 ये मनाया गया है 20 से लेकर 24 अगस्त 2023 के बीच में। विश्व जल सप्ताह उन्नीस सौ इक्यानवे से प्रत्येक वर्ष स्टॉकहोम इंटरनेशनल वाटर इंस्टीट्यूट द्वारा आयोजित किया जाता है। विश्व जल दिवस 22 मार्च 2023 को मनाया गया जाता है। नेक्स्ट, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक लैंड करने वाला विश्व का पहला अभियान का क्या नाम है? Answer right option A, Chandrayaan three. तेईस अगस्त 2023 को इसरो ने ऑटोमेटिक लैंडिंग सीक्वेंस ALS से ऐतिहासिक महाअभियान चंद्रयान थ्री को चंद्रमा की धरती पर सफलतापूर्वक लैंड किया। भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरने वाला विश्व का पहला देश बना है, जबकि चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला चौथा देश बना है। नेक्स्ट, हाल ही में धौलपुर धौलपुर और करौली चौवनवे टाइगर रिजर्व का संबंध किस राज्य से? हाल ही में इसको मंजूरी दी गई है। चौपनवे टाइगर रिजर्व धौलपुर करौली, इसका संबंध किस राज्य से है? आंसर राइट है ऑप्शन डी, राजस्थान। तेईस अगस्त 2023 को राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण ने राजस्थान में धौलपुर करौली को एक नए बाघ अभ्यारण्य के रूप में मंजूरी दी है, जिससे देश में बाघ अभ्यारण्यों की संख्या चौवन हो गई है। धौलपुर करौली राजस्थान का पांचवा बाघ अभ्यारण्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिक्स संगठन के नवीनतम सदस्य देश कौन से बने हैं? Latest countries to join BRICS organisation. And right answer option D है, जिसमें ईरान, ये उपयुक्त जितने भी देश हैं सभी इसमें नए सदस्य बनने वाले हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। 24 अगस्त 2023 को दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामाफोसा ने पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में इसका आयोजन दक्षिण अफ्रीका में किया गया था। इसमें अर्जेंटीना, मिस्र, इथोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात को ब्रिक्स का पूर्व सदस्य बनने पर सहमति दे दी है। इनकी सदस्यता जनवरी 2024 से प्रभावी होगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उनहत्तरवें फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार के लिए किसको चुना गया है? उनहत्तरवें फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ पुरुष अभिनेता, आंसर राइट है ऑप्शन बी अल्लू अर्जुन। 24 अगस्त 2023 को प्रतिष्ठित राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों के विजेताओं की घोषणा नई दिल्ली के नेशनल मीडिया सेंटर में एक प्रेस वार्ता में की गई थी। उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड मिला है अल्लू अर्जुन को। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में इसरो किसके सहयोग से चंद्रमा पर अपना अगला मिशन लूपेक्स भेजेगा? लूपेक्स एक नया चंद्रमा मिशन होगा, ये किसके सहयोग से भेजा जाएगा? आंसर राइट है इसका ऑप्शन बी जाक्सा, जो कि जापान की स्पेस एजेंसी है। इसरो एक और चंद्र मिशन ल्यूपेक्स की तैयारी कर रहा है। यह जापानी अंतरिक्ष एजेंसी जाक्सा के सहयोग से होगा। यह मिशन एक लूनर पोलर एक्सप्लोरेशन नामक, जो कि 2024-25 के लिए निर्धारित है। वर्तमान में चीफ हैं एस सोमनाथ इसरो के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला एआई स्कूल कहाँ लॉन्च किया गया है? ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्कूल भारत में सबसे पहले कहाँ लॉन्च किया गया है? ये लॉन्च किया गया है तिरुवनंतपुरम में, इंडिया फर्स्ट एआई स्कूल। भारत का पहला एआई स्कूल केरल के तिरुवनंतपुरम में लॉन्च किया गया है। ये तिरुवनंतपुरम के शांतिगिरी विद्या भवन में स्थित है। इसका उद्घाटन भारत के पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा किया गया था। Next question, India smart cities award 2022 के तहत राष्ट्रीय स्मार्ट सिटी पुरस्कार श्रेणी में पहला पुरस्कार किसे मिला है? पहला पुरस्कार मिला है Indore, Madhya Pradesh. India smart cities award प्रतियोगिता का आयोजन भारत सरकार के आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय के स्मार्ट सिटीज मिशन के तहत किया जाता है। इसमें इंदौर, मध्य प्रदेश को पहला अवार्ड मिला है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस देश में आयोजित ऑसी इंडेक्स 23 अभ्यास में भारतीय नौसेना ने हिस्सा लिया है? ऑसी इंडेक्स इसका आयोजन किया गया था ऑप्शन सी ऑस्ट्रेलिया। 22 से लेकर 25 अगस्त 2023 को भारतीय नौसेना और रॉयल ऑस्ट्रेलिया नौसेना के बीच एक द्विवार्षिक ऑसी इंडेक्स 2023 अभ्यास का आयोजन पांचवा संस्करण सिडनी ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया गया था। सिडनी ऑस्ट्रेलिया। इसमें आईएनएस सह्याद्री, आईएनएस कोलकाता, भारतीय पनडुब्बी आईएनएस वागीर ने इस अभ्यास में हिस्सा लिया था। नेक्स्ट, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार जल शक्ति मंत्रालय की छठी लघु सिंचाई योजना में सर्वाधिक भूजल वाली लघु सिंचाई परियोजना वाला राज्य कौन सा है? आंसर राइट यहाँ पर है ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। 26 अगस्त 2023 को जल शक्ति मंत्रालय, जल संसाधन, नदी विकास और गंगा संरक्षण विभाग ने लघु सिंचाई योजनाओं पर अपनी छठी जनगणना जारी की रिपोर्ट। इस रिपोर्ट में भारत में सबसे अधिक लघु सिंचाई परियोजना भारत के उत्तर प्रदेश में है, जो पहले स्थान पर है, दूसरे स्थान पर है महाराष्ट्र और तीसरे स्थान पर है एमपी मध्य प्रदेश।
नेक्स्ट, हाल ही में किस देश में आयोजित ब्राइट स्टार 2023 अभ्यास में भारतीय वायुसेना ने पहली बार हिस्सा लिया था? ब्राइट स्टार एक्सरसाइज 2023 पहली बार भारतीय वायुसेना ने इसमें हिस्सा लिया था। किस देश में आयोजित की गई थी यह? राइट आंसर ऑप्शन बी, मिस्र, इजिप्ट। 27 अगस्त से 16 सितंबर 2023 तक काहिरा एयरबेस मिस्र में आयोजित होने वाले द्विपक्षीय द्विवार्षिक बहुपक्षीय अभ्यास ब्राइट स्टार 2023 में भारतीय वायुसेना की टुकड़ी ने हिस्सा लिया। नेक्स्ट, हाल ही में 118 वर्ष पुराने काजीरंगा नेशनल पार्क की पहली महिला निदेशक कौन बनी है? Answer right option C, Sonali Ghosh. 25 अगस्त 2023 को असम सरकार ने भारतीय वन सेवा अधिकारी सोनाली घोष को काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान का अगला क्षेत्र निदेशक नियुक्त किया है। भारतीय वन सेवा अधिकारी हैं सोनाली घोष। नेक्स्ट, भारत किसके सहयोग से दिल्ली में जलवायु परिवर्तन और स्वास्थ्य केंद्र की स्थापना करेगा? किसकी स्थापना सहायता से करेगा? एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक। भारत और एशियन डेवलपमेंट बैंक राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में एक जलवायु परिवर्तन और स्वास्थ्य केंद्र की स्थापना करेंगे। एशियन डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? मैंडालियोंग फिलीपींस, मैंडालियोंग फिलीपींस के अंदर है। नेक्स्ट, सातवीं ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी असेंबली कहाँ आयोजित की गई? Seventh global environment facility assembly इसका आयोजन किया गया था कनाडा। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। 22 से लेकर 26 अगस्त 2023 तक वैश्विक पर्यावरण सुविधा की सातवीं असेंबली एक सौ पचासी देशों के पर्यावरण नेताओं द्वारा कनाडा के वैंकूवर में आयोजित की गई थी। इसके तहत ग्लोबल बायोडायवर्सिटी फ्रेमवर्क फंड भी लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट, नेशनल स्पोर्ट्स डे यानी कि राष्ट्रीय खेल दिवस 2023 कब मनाया गया है? ये मनाया गया था 29 अगस्त को हाल ही में। प्रत्येक वर्ष 29 अगस्त को महान हॉकी खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद की जयंती के उपलक्ष्य में राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय खेल दिवस 2023 की थीम है खेल एक समावेशी और फिट समाज को सक्षम बनाते हैं। नेक्स्ट, हाल ही में चर्चा में रहा प्रोजेक्ट अंबर का संबंध किससे है? प्रोजेक्ट अंबर, प्रोजेक्ट अंबर का संबंध है क्लाउड कौशल प्रशिक्षण, क्लाउड कौशल प्रशिक्षण। कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय, जनरेशन इंडिया फाउंडेशन और Amazon web services India private limited के साथ साझेदारी में युवाओं को क्लाउड कौशल प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए प्रोजेक्ट अंबर लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट, डिजी यात्रा सुविधा को पाने वाला पूर्वोत्तर का पहला हवाई अड्डा कौन सा बना है? North east first airport. Answer right है ऑप्शन डी, गुवाहाटी।
भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र में हवाई यात्रा के अनुभव को बढ़ावा देने की दिशा में गुवाहाटी का लोकप्रिय गोपीनाथ बोरदोलाई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अभिनव डिजी यात्रा सुविधा शुरू करने वाला क्षेत्र का पहला हवाई अड्डा बना है। Next, Bharat petroleum corporation limited BPCL ने किससे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है हाल ही में? आंसर राइट है यहाँ पर ऑप्शन ए राहुल द्रविड़, भारत के पूर्व क्रिकेटर हैं। भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड ने क्रिकेटर राहुल द्रविड़ को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है, भारत पेट्रोलियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनसीईआरटी के पाठ्यपुस्तक संशोधन हेतु किसकी अध्यक्षता में 19 सदस्यीय पैनल का गठन किया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन डी महेश चंद्र पंत। केंद्र सरकार ने नोटिफिकेशन जारी कर स्कूली सिलेबस में संशोधन करने और नई एनसीईआरटी पाठ्यपुस्तकों को विकसित करने की प्रक्रिया शुरू की है। महेश चंद्र पंत इस उन्नीस सदस्य जो इनका पैनल है उसके सद अध्यक्ष बनाए गए हैं महेश चंद्र पंत। नेक्स्ट, इसरो ने अपना पहला सौर मिशन लॉन्च किया है, इसका क्या नाम है? इसरो का पहला सौर मिशन लॉन्च किया है, इसका नाम है आदित्य एल वन। इसरो ने अपने पहले सूर्य मिशन आदित्य एल वन को लॉन्च किया है, जो कि 2 सितंबर 2023 को सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट पर श्री हरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से इसको लॉन्च किया गया था। आदित्य एल वन नाम इस मिशन का उद्देश्य सूर्य की क्षमता की जांच करना है। इसकी डेट आपको याद रखनी है, 2 सितंबर को लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट, किस राज्य के भद्रवाह राजमा और रामबन सुलाई शहद को जीआई टैग दिया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन सी जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर के डोडा और रामबन जिलों के भद्रवाह राजमा और सुलाई शहद को यहाँ पर जीआई टैग प्रदान किया गया है। नेक्स्ट, किस भारतीय को रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया? Ramon Magsaysay award 2023। Answer right है option A Ravi Kannan R. Ravi Kannan R. हाल ही में 2023 में रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 के विजेताओं की घोषणा की गई, जिसमें भारत के रवि कन्नन आर को यहाँ पर अपने चिकित्सा पेशे के प्रति दृढ़ समर्पण, इस बात पर ध्यान केंद्रित करना कि दवा वास्तव में किसके लिए है, स्वास्थ्य समर्थ और जन केंद्रित उपचार के लिए इनको यहाँ पर चुना गया है रमन मैग्सेसे अवार्ड के। इसके अलावा कौरवी रक्षंद बांग्लादेश के लिए, यूजेनियो लेमोस तिमोर लेस्ते के लिए, मरियम कोरोनल फेरर फिलीपींस के लिए, इन चारों को दिया गया, जबकि भारतीय इसमें है doctor Ravi Kannan R. Next question, हाल ही में रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? First women chairman of railway board. Answer right है ऑप्शन बी जया वर्मा सिन्हा। सरकार ने जया वर्मा सिन्हा को रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष नियुक्त किया है। 118 वर्ष पूर्व पुराने इस बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष बनी है जया वर्मा सिन्हा, जिन्होंने कि अनिल कुमार लाहोटी का स्थान लिया है। नेक्स्ट, विश्व एथलेटिक्स में पहला स्वर्ण पदक भारत को किसने दिलवाया है? India first gold medal in world athletics. Answer right है ऑप्शन बी नीरज चोपड़ा।
नीरज चोपड़ा ने हंगरी के बुडापेस्ट में आयोजित हुआ था, हंगरी के बुडापेस्ट में आयोजित विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में पुरुषों की भाला फेंक स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतकर इतिहास रचा है। यहाँ पर उन्होंने अठासी पॉइंट एक सात मीटर के थ्रो किया था। नेक्स्ट, किस देश के, किस देश ने पीएम नरेंद्र मोदी को Grand Cross of the Order of Honour से सम्मानित किया है? Grand Cross of Order of the Honour से सम्मानित किया है। आंसर राइट इसका है डी, ग्रीस, ग्रीक। भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ग्रीक राष्ट्रपति के द्वारा हाल ही में Grand Cross of the Order of Honour से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट, भारतीय पीएम नरेंद्र मोदी ने किस दिन को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? नेशनल स्पेस डे, यानी कि 23 अगस्त को अब नेशनल स्पेस डे के रूप में मनाया जाएगा। चंद्रयान थ्री तेईस अगस्त 2023 को चांद की सतह पर सफल लैंडिंग की थी। प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा इस दिन को अब राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाने का ऐलान किया गया है। नेशनल स्पेस डे तेईस अगस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शतरंज विश्व कप 2023 में दूसरे स्थान पर रहे भारतीय का क्या नाम है? दूसरे स्थान पर कौन भारतीय रहे हैं? आंसर राइट है option B, R Praggnanandhaa. Ramesh Babu Praggnanandhaa FIDE विश्व कप के दूसरे स्थान पर रहे हैं। मैग्नस कार्लसन ने उनको फाइनल में हराया है। कार्लसन ने फाइनल में प्रज्ञानंदा को हराया है और दूसरे स्थान पर रहे हैं आर प्रज्ञानंदा। नेक्स्ट, चंद्रमा पर सफलतापूर्वक उतरने वाला भारत का कौन सा, भारत कौन सा देश बना है चंद्रमा पर सफलतापूर्वक उतरने वाला? आंसर राइट है ऑप्शन डी, चौथा देश। भारत 23 अगस्त 2023 को अपने चंद्रयान मिशन को चंद्रमा की सतह पर सफलतापूर्वक उतारा, जिससे वह संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस और चीन के बाद ऐसा करने वाला अब चौथा देश बन गया है। जबकि दक्षिणी ध्रुव पर उतरने वाला भारत पहला देश बना। इससे पहले कोई भी देश आज तक दक्षिणी ध्रुव पर नहीं उतर पाया था, वो भारत का दे, भारत देश बना है पहला। लैंडर विक्रम है और उसके रोवर का नाम है प्रज्ञान। इसके अलावा जब ये लाइव किया जा रहा था इसरो के द्वारा, तो उसके इसरो यूट्यूब चैनल के ऊपर 80 लाख लोग से अधिक लोग लाइव रिकॉर्ड दर्ज किया गया था, 8 मिलियंस लाइव। नेक्स्ट, 2024 में होने वाले आम चुनावों के लिए चुनाव आयोग ने किसे राष्ट्रीय आइकन बनाया है? राष्ट्रीय आइकन बनाया गया है सचिन तेंदुलकर को। पूर्व भारतीय क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर चुनाव आयोग के राष्ट्रीय आइकन बनेंगे और चुनावी प्रक्रिया में मतदाताओं को अधिक भागीदारी की आवश्यकता के बारे में जागरूक करेंगे। नेक्स्ट, ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का आयोजन दक्षिण अफ्रीका में किया गया था 2023 में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में भारत की ओर से मेजबानी की थी। ब्रिक्स समूह में ब्राजील, रूस, भारत, चीन आदि देश इसमें शामिल हैं। ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 22 से लेकर 24 अगस्त तक दक्षिण अफ्रीका में इसका आयोजन किया गया था और ये इसकी थीम है। BRICS and Africa partnership for mutually accelerated growth, sustainable development and inclusive multilateralism. Next, हाल ही में आयोजित किए गए महिला फीफा फुटबॉल विश्व कप 2023 का विजेता कौन बना है?
आंसर राइट है ऑप्शन सी, स्पेन। स्पेन ने महिला फीफा विश्व कप 2023 का खिताब जीत लिया है। ऑस्ट्रेलिया के सिडनी स्टेडियम में खेले गए फाइनल में स्पेन ने इंग्लैंड को एक जीरो से हरा दिया। स्पेन की टीम पहली बार महिला फीफा वर्ल्ड कप को चैंपियन बनी है। इसके अलावा 2022 में हुए पुरुष फुटबॉल वर्ल्ड कप में अर्जेंटीना फाइनल में जीती थी, उसने फ्रांस को फाइनल में हराया था। नेक्स्ट, किस राज्य ने इंदिरा गांधी मुफ्त स्मार्टफोन योजना लॉन्च की है? इंदिरा गांधी मुफ्त स्मार्टफोन योजना लॉन्च की गई है राजस्थान सरकार के द्वारा। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने इंदिरा गांधी मुफ्त स्मार्टफोन योजना 2023 की शुरुआत की है। इसका वितरण 10 से लेकर 30 अगस्त के बीच में किया गया था। ठीक है दोस्तों, ये था हमारा Pratiyogita darpan के October 2023 के संस्करण के टॉप इंपॉर्टेंट 100 MCQs की वीडियो का वीडियो सीरीज। जो अगर आपको अच्छी लगी वीडियो तो आप वीडियो को लाइक कर दें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो PDF का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें जहाँ सारे PDF के लिंक अवेलेबल रहते हैं और सारी इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम पर अवेलेबल रहती है। इसके अलावा हमारा इंस्टा मोजो पर PDF परचेज स्टोर भी है, जहाँ जाकर आप किसी भी PDF को परचेज करके चैनल को फाइनेंशियल हेल्प भी कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में। धन्यवाद।